शुक परभाद प्यारे बच्चों! आज की इस वीडियो में आप सभी प्यारे बच्चों का स्वागत हैं। आशा करती हूँ आप सभी अपने परिवार के साथ स्वस्तें, सुरक्षितें और साथ में खुशो कर अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। प्यारे बच्चों! आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं हमारी हिंदी की कारी पत्री का क्रम संख्या 142 जो की हमारे पाट सुनीता की पईया कुर्सी पर आधारित है। कारी पत्री का की पर्ष्णों को हल करने से पहले उपर दीगी सभी जानकारी आपको अपनी हिंदी की कोपी में सिर्फ और सिर्फ हिंदी में लिखनी हैं। सबसे पहले आप लिखेंगे हिंदी कारी पत्री का क्रम संख्या 142, दिनांग 28-2022, कक्षा 4, अ, ब, या स, जो भी आपका सेक्षन है, पाठे पुस्तक आपकी रिमजीम है, पाठ हमारा है सुनीता की पहिया कुर्सी, विद्यार्थी का नाम यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, सिक्षक या सिक्षिका का नाम यहाँ पर आपको अपने हिंदी की अध्यापक या हिंदी की अध्यापिका का नाम लिखना है, आईए हल करते हैं आज की हमारी कार्य पत्री का क्रम संख्या 142 नमस्कार प्यारे बच्चों आज हम पाठे पुस्तर का पाठ बारे सुनीता की पहिया कुर्सी पढ़ेंगे ये पाठ हमें सुनीता की हिम्मत और आतम निर्भरता की भावना को समझने में मदद करता है सुनीता को सडक की जिनकी देखने में मज़ा आता था और आज वे पहली बार अकेले बजार जाने वाली थी बच्चो पाठ पढ़कर जानिए कि सुनीता बजार से क्या लेने जा रही है और वहाँ क्या क्या हुआ प्यारे बच्चो आप अपने पाठे पुस्तक से इस पाठ को अराम से पढ़िएगा और समझेगा इसकी कहानी को जानने की कोशिश कीजिए आई ये जल्दी से अपने पाठ की कहानी को समझ लेते हैं सुनीता जब सुबह सोक कर उठी तो उसे याद आया कि आज तो उसे बजार जाना है आज वे पहली बार अकेले ही बजार जाने वाली थी ये सोचते ही उसके आँखों में चमक आ गई हाला की सुनीता चलने फिरने के लिए पहिया कुरसी की मदद लेती थी लेकिन वे अपने रोजाना के काम जैसे कपड़े बदलना, जूते पहनना आदी खुद ही कर लेती थी वे जल्दी ही नहाँ धोकर तयार होगी नास्ता करते करते जब उसने मा से पूछा की बजार से क्या क्या लाना है तो मा ने उसे एक किलो चीनी लाने के लिए कहा सुनीता ने मा से जोला और पैसे लिए और अपनी कुरसी पर बैठ कर बजार के लिए निकल पड़ी सुनीता को सडक की जिन्दगी देखने में बहुत मजा आता था छुट्टी का दिन होने की कार्ण बहुत से बच्चे खेल के मैदान में खेल रही थे उन्हें देखकर सुनीता उदास हो गई क्योंकि वह भी उनके साथ खेलना चाहती थी खेल के मैदान में सुनीता को एक लड़की फरीदा नजर आई उसकी माँ उसे लेने आई हुई थी वहाँ एक लड़का अमित भी था जिसे सब छोटू छोटू कहकर चुड़ा रहे थे क्योंकि उसका कद बाकी बच्चों से बहुत छोटा था रास्ते में कई लोग सुनीता को पहिया कुरसी पर देख कर मुस्कुराए सुनीता को उनका ये विवार अजीब लगा आगे चलने पर उसे फिर से फरीदा दिखाई दी फरीदा ने उससे उसकी पहिया कुरसी के बारे में पूछा इससे पहले की सुनीता उसे कुछ बताती, फरीदा की मा उसे वहां से ले गई सुनीता और आगे बढ़ी, वे दुकान तक तो पहुँच गई, परन्तु दुकान के अंदर जाने के लिए कुछ सीडियां चड़नी पड़ती जो उसके लिए बहुत कठिन था, सुनीता बाहर ही रुख गई कुछ समय तक किसी ने भी उस पर ध्यान नहीं दिया, तबी वहां अमिता पहुँचा उसने पहिया कुरसी को दुकान तक पहुँचाने में उसकी मदद की जब दुकान में पहुँचकर सुनीता ने चीनी खरी दी, तो दुकानदार ने चीनी की थेले उसकी गोद में रखती सुनीता को दुकानदार का ये विवहार अच्छा नहीं लगा वापसी में जब उसने अमित से इसके बारे में बातचीत की तब उसने कहा कि तुम पईया कुर्सी पर बैठती हो और मेरा कच छोटा है इसलिए लोग हमारे साथ ऐसा विवहार करते हैं लेकिन सुनिता अपने आपको दूसरों से अलग नहीं मानती थी दुकान से लोटते वक्त उन्हें फिर से फरीदा मिल गई अमित सुनिता की पईया कुर्सी के पीछे चड़ गया और वे दोनों तेजी से आगे बढ़ने लगी फरीदा भी उनके साथ साथ दोडने लगी लोग उन्हें अभी भी देख रहे थे परन्तु अब सुनिता को उनकी परवा नहीं थी देखा प्यारे बच्चों आपने सुनिता कितनी बहादूर है और कितनी आत्म निर्भर है वो अपने पैरों से नहीं चल पाती है अपनी पैया कुर्सी की सहायता से चलती है लेकिन फिर भी सुनिता अपने सारे काम बहुत अच्छे तरीके से कर लेती है सुनिता को बहार की जिंदगी सड़क की जिंदगी बहुत अच्छी लगती है लेकिन जब लोग सुनीता को अलग समझ कर बाकी बच्चों के तरीके से उसके साथ विवार नहीं करते हैं तो सुनीता को बहुत दुख होता है लेकिन सुनीता एक बहादूर लड़की है वे किसी भी कीमत पर हार नहीं मानती है उसको लोगों की परवा नहीं है, कि लोग उसके बारे में क्या सोचते हैं, वे अपने जीवन का आनन्द लेती हैं और अपने आपको बाके बच्चों जैसा ही समझती हैं प्यारे बच्चों, ये थी बहादुर सुनीता के जीवन की कहानी, आप भी सुनीता के जीवन से बहुत कुछ सीख सकते हैं और साथ ही आपको अपने आसपास में या अपनी कक्षा में, अगर कोई ऐसा बच्चा है, जो दिव्यांग है, उसके साथ समानता का विभार करना चाहिए उसको कभी भी ये ऐसास नहीं दिलाना चाहिए, कि वो आपकी तरह नहीं है आईए कहानी को जानने के बाद, दिये के प्रशनों को हल करते हैं सबसे पहला प्रशन है, पाठे पुस्तक के आधार पर कोश्टक में लिखे शब्दों में से उप्युक्त शब्द चुनकर वाक्य पूरे कीजी आपके पास एक वाक्य दिया गया है, वाक्य के बीच में खालिस्थान है और कोश्टक में आपको दो शब्द दिये गए हैं, दोनों में से सही शब्द का चुनाव करके वाक्य को पूरा करना है सबसे पहला वाक्य है क सुनीता को खालिस्थान की जिन्द की देखने में मज़ा आता है सडक या पहाड अभी अभी कहानी हमने पढ़ी है और आप सभी जानते हैं सुनीता को सडक की जिन्द की देखने में मज़ा आता है खब हाग है, खेल के मैदान वाली छोटी लड़की सुनीता को दोबारा खालिस्थान की दुकान के सामने खड़ी मिली कौश्टक में दो शब्द है, कपडों की दुकान के सामने या फिर खिलोनों की दुकान के सामने प्यारे बच्चों, अगर पाठ को आपने ध्यान से पड़ा है अपनी पाठे पुस्तक से, तो आपने देखा खेल के मैदान वाली छोटी लड़की सुनीता को दोबारा कपडों की दुकान के सामने खड़ी मिली सही शब्द क्या है, कपडों गभाग है, देखो, तुम पईया खालिस्थान पर बैठ कर चलती हो, मेज या कुर्सी तो ये तो बड़ा ही आसान है, आप सभी जानते हैं, सुनीता कैसे चलती थी? पईया कुर्सी पर बैठ कर चलती थी, देखो, तुम पईया कुर्सी पर बैठ कर चलती हो इस प्रकार से आपने वाक्य को सही शब्द का चुनाव करके पूरा करना है आईए अगला प्रिशन देखते हैं पाठ के आधार पर नीचे दिये गए शब्दों के अर्थ अक्षर जाल में से खोज कर गोला लगई किनी तीन शब्दों को वाक्य में परियोग कीजिए आपके पास एक अक्षर जाल दिया गया है पहली दी गई है और कुछ शब्द दिये गए है इनके अर्थ आपने यहां से ढूनने है और एक वाक्य भी बनाना है उधारन के लिए आपको एक शब्द दिया गया है जैसे की सहायता और सहायता किसका आर्थ होता है मदद मदद करना यानि सहायता करना और इसका एक वाक्य भी बनाया गया है मुझे सहायता करना अच्छा लगता है अब आपको दूसरा शब्द दिया गया है जिन्दगी अब जिन्दगी को और क्या कह सकते हैं जिन्दगी जिन्दगी यानि जीवन और जीवन को आपने क्या करना है यहाँ पर गोला लगाना है और साथ में जीवन का प्रियोग करके एक वक्य भी बनाना है हमी जीवन में हमेशा खुश रहना चाहिए अगला शब्द है अजीब अजीब को क्या कहते हैं, क्यार्थ होता है अनोखा अनोखे को आपने क्या करना है, कोला लगाना है और साथ में इसका एक वाक्य भी बनाना है वाक्य कैसे बना सकते हैं, अनोखा से कल मैंने एक अनोखा खिलोना देखा अगला हमारा शब्द है विभार और विभार को क्या कहते हैं? बरताव, कैसा बरताव करते हैं कैसा विभार हम करते हैं बरताव की साहेता से एक वाक्य बनाते हैं हमें दूसरों के साथ अच्छा बरताव करना चाहिए अगला हमारा शब्द है राहत राहत यानि चैन चैन को आपने गोला लगाना है और साथ में इसका एक वाक्य भी बनाना है जैसे ही बिजली आई मैंने चैन की सांस ली अगला हमारा शब्द है जट और जट का अर्थ क्या होता है? जल्दी से या फिर तुरंत तुरंत आपका शब्द दिया गया है यहां पर अक्षर जाल में इसको आपने गोला लगाना है और इसी की साहिता से एक वाक्य भी बनाना है हमें अपना ग्रह कारिये तुरंत करना चाहिए इस तरीके से प्यारे बच्चों आप अपने नए वाक्य बना सकते हैं इन शब्दों के अर्थ की साहिता से आशा करती हो आपको प्रशन समझ में आया होगा आईए आगे बढ़ते हैं अगला प्रशन देखते हैं पाठ के आधार पर उत्तर दीजिए पाठा पढ़ चुके हैं और पाठ में से आपसे कुछ सवाल पूछे गए हैं कब हाग में आपसे पूछा गया है मा ने सुनीता को बजार से क्या लाने को कहा याद कीजिए मा ने क्या लाने को कहा था एक किलो चीनी सुनीता को दुकानदार का विवार अच्छा क्यों नहीं लगा? क्योंकि दुकानदार ने उसको चीनी हाथ में नै पकड़ा कर उसकी जोली में रख दी थी और इस तरह का विवार सुनीता को अच्छा नहीं लगा सुनीता को सब लोग गोर से क्यों देख रही थी? क्योंकि सुनीता बाकी बच्चों की तरह अपने पैरों से नहीं चल रही थी, वो अपनी पहिया कुर्सी की सहायता से चल रही थी, इसलिए लोग गोर से देख रहे थे घह भाग में आपसे पूछा गया है, सुनीता कौन-कौन से काम स्युम करती थी? सुनीता कौन-कौन से काम करती थी? रोज-मर्रा के काम करने में उसको दिक्कत तो होती थी, लेकिन जैसे कपड़े पहनना, जूते पहनना, ये सभी काम वो खुद से करती थी प्यारे बच्चों, इन सभी परशनों के उत्तर आपने अपनी कौपी में लिखने हैं आईए अगला परशन देखते हैं, परशन संख्या 4 निमन लिखित, शब्द सम्मू में से सही वर्तनी वाले शब्द पर गोला लगाईए वर्तनी यानि सही मात्रा के साथ, जो शुद रूप में शब्द लिखा गया है, उसके उपर आपने गोला लगाना है खभाग में आपके पास तीन शब्द हैं, तीनों में से सिर्फ एक सही लिखा गया है, सही मात्रा के साथ लिखा गया है, बाकी दो गलत है आईए पढ़कर देखते हैं, कुर्सी, कुसी, कुर्सी, तो तीनों में से सबसे सही उच्चान किसका है? पहले का, कुर्सी, और सही मात्रा वाले कुर्सी शब्द को हम गोला लगा देंगे, खभाग में है हालाकी, हालांकी, हालांकी, तो यहाँ पर चंदर बिंदु आएगा दूसरे नंबर वाला, जो हमारा शब्द है, हालांकी, वो बिल्कुल सही है, इसको हम गोला लगा देंगे, और गभाग में वापिस, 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 तो कौन सा सही है? दूसरे नंबर वाला, वापिस, सही है, इसको हम क्या लगाएंगी? गोला लगाएंगी, प्यारे में सही तरिके से लिखेंगे क्योंकि सही मातरा के साथ लिखेंगे तभी हमारी भाशा शुद हो पाएगी और हम शुद लेखन कर पाएगे आपके माता पिता के लिए सुझाव हैं बच्चों को सडक सुरक्षा के नियमों से अउगत कराते हुए बताएं कि हमी सडक पर कभी भी खेलना नहीं चाहिए तथा सडक पर हमेशा बाई तरफ चलना चाहिए प्यारे बच्चों आप सभी जानते हैं रेड लाइट, यलो लाइट और ग्रीन लाइट इनका किस तरह से परियोग करना हैं सडक पार करते समय और सडक के आसपास खेलते समय हमें नियमों का पालन करना चाहिए क्योंकि जरासी सावधानी हटने से दुरघटना घट सकती है इसलिए सड़क पार करते समय सड़क सुरक्षा नईमों का पालन करना चाहिए अपने से बड़ों की सहायता से आपको सड़क पार करनी चाहिए क्योंकि अभी आपकी उमर काफी छोटी है COVID-19 महामारी से बचने के लिए प्यारे बच्चों आप सभी जानते हैं हमें साबून और पानी से अपने हाथों को बार बार धोना है अपने आपको स्वच्छ रखना है रोगानों से मुक्त रखना है घर से बहार जाते समय हमें मास का प्रियोग करना है और सामाजिक दूरी बना कर रखनी है बिना किसी जरूरी कारिये की घर से भार नहीं जाना है और सभी नीमों का पालन करना है आज की इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं एक और नई कारी पत्रिका के साथ मुझे पूरा विश्वास है कि आप सुन्दर सुन्दर लिखाई में अपना पूरा काम हिंदी की कोपी में पूरा करेंगी और मेरे साथ साजा करेंगी धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद